दिल्ली के AIIMS में बच्चों की Corona Vaccine का ट्रायल शुरू हुआ है। क्लिनिकल ट्रायल की जिम्मेदारी डॉक्टर संजय राय के कंधों पर है। उनसे खास बातचीत की है हमारे संवाददाता जितेंद्र बहादुर सिंह ने। सुनिए।
में वैक्सीन का ट्रायल दिल्ली के AIIMS में शुरू हो चुका है। इस पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं डॉक्टर संजय राय। सर, यहाँ पर वैक्सीन का ट्रायल शुरू हो चुका है, किस तरीके का प्रोसेस है और कैसे आप लोग इसको आगे बढ़ा रहे हैं?
जो जो क्लिनिकल ट्रायल का प्रोसेस फॉलो होता है, सेम प्रोसेस फॉलो होगा। आ, मैं पहले भी जब Adult की बात हो रही थी कि साइंस से कहीं कंप्रोमाइज़ नहीं होगा, वह सेम प्रोसेस यहाँ भी फॉलो होगा। जो अभी मेन ऑब्जेक्टिव है वह ये देखने के लिए कि बच्चों के लिए हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था कि कोई सेफ वैक्सीन अवेलेबल है या इफेक्टिव वैक्सीन अवेलेबल है कि नहीं, वह मेन उद्देश्य है। Adult में ऑलरेडी प्रूवन है कि वैक्सीन सेफ भी है और इफेक्टिव भी है, लेकिन बच्चों के लिए हमारे पास डेटा नहीं है। तो ये जो क्लिनिकल ट्रायल्स हैं वह डेटा जनरेट करने का है कि बच्चों के लिए क्या वैक्सीन सेफ है, सेफ है तो क्या इफेक्टिव भी है, उसी को देखने के लिए ट्रायल्स हैं।
जो आज ट्रायल्स आप लोग कर रहे हैं, कितने बच्चे इसमें शामिल हैं और आगे की क्या पूरी प्रक्रिया होगी इस पूरे प्रोसेस को करने के लिए?
रिक्रूटमेंट होता रहेगा, जब एक सैंपल साइज अचीव हो जाता है तो उसके बाद रिक्रूटमेंट बंद हो जाता है, उसके बाद रेगुलर इंटरवल पे उनका फॉलोअप होता है जो चलता रहेगा। फाइनल रिजल्ट वो बताता है कि रियली सेफ्टी है कि नहीं। उन बच्चों का हम मॉनिटर करते रहेंगे और जैसे Adult में करते रहें वैसे ही बच्चों में भी मॉनिटर करेंगे। इम्यूनोजेनिसिटी भी देखेंगे कि सेफ्टी ही नहीं, अगर सेफ भी है तो क्या बच्चों में देने से फ़ायदा है कि नहीं, क्या एंटीबॉडीज लेवल बन रहे हैं कि नहीं। उसके बाद अगर रिजल्ट आता है रिसर्च के बाद कि हाँ सेफ भी है और अगर इफेक्टिव भी है तो शायद रेगुलेटरी अथॉरिटी उस पर जो भी निर्णय लेना होगा वो लेंगे।
आज कितने बच्चे इसमें शामिल हो रहे हैं इस पूरे प्रोसेस में?
करीब 25 से 30 को हमने स्क्रीनिंग के लिए बुलाया हुआ है।
तीन चरणों में पूरा ये होगा ट्रायल जो होगा, उसमें कितना कितना समय लगेगा और एज के हिसाब से अगर देखा जाए तो क्या पूरी प्रक्रिया है?
देखिए, पूरी 6 से 9 महीने का प्रक्रिया है लगेगा, क्योंकि फॉलो भी करना होता है, सेफ्टी भी देखना होता है, इम्यूनोजेनिसिटी भी देखना होता है। तो पहले जो है 12 साल से ऊपर, फिर 6 साल से ऊपर, फिर 2 साल से ऊपर के बच्चों का जो है ये प्रक्रिया चलती रहेगी और यह पूरी प्रक्रिया पुणे में पूरी होने में 6 से 9 महीने का वक्त लगेगा।
वैक्सीन जो है कितनी इफेक्टिव है और किस तरीके से ये बच्चों में जिस तरीके का अभी माहौल बना हुआ है कि तीसरी लहर आएगी और बच्चों के लिए नुकसान हो सकता है, कितना इफेक्टिव होगा और तीसरी लहर के बारे में क्या बोल रहे हैं?
देखिए, जहाँ तक बच्चों में वैक्सीन इफेक्टिव का बात है वो हमें नहीं पता, सेफ है कि नहीं हमें नहीं पता, उसके लिए ही ये ट्रायल्स हो रहे हैं। ट्रायल करने का उद्देश्य होता है सेफ्टी और इम्यूनोजेनिसिटी के बारे में जानना, एफिकेसी के बारे में जानना कि सेफ है वैक्सीन कि नहीं और इफेक्टिव है कि नहीं, ये जानना। जो सेम वैक्सीन Adult में डिमॉन्स्ट्रेट हो चुका है कि सेफ भी है और इफेक्टिव भी है, लेकिन बच्चों के लिए आइडिया नहीं है, तो ट्रायल्स उसी के लिए हो रहे हैं। रिजल्ट आने के बाद ही इस पर कुछ कहा जा सकता है।